हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? यार welcome to my channel Ready Study Board, जिसमें हम करने वाले हैं Boards की तैयारी ईजीएस्ट वे में। तो गाइस आज इस वीडियो में हम करने वाले हैं Exercise 6.5 of chapter Triangles question number 15, 16 and 17। तो गाइस इस वीडियो में Exercise 6.5 कंप्लीट होने वाली है और हमने इसके 1 टू 14 क्वेश्चंस डिस्कस पहले ही कर लिए हैं। तो अगर आपने इससे पहले की क्वेश्चंस की वीडियो नहीं देखी तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आप इस आई बटन पर भी क्लिक करके मेरी बाकी की वीडियोस देख सकते हैं। So without wasting any time let's start. तो गाइस क्वेश्चन नंबर 15 में आपको एक इक्विलेटरल ट्रायंगल दिया गया है जो कि है ए बी सी। यहाँ पे मैंने इक्विलेटरल ट्रायंगल ड्रॉ कर लिया है ए बी सी और उसमें जो लाइन सेगमेंट बी सी है उस पर एक पॉइंट है डी और इसमें गिवन है B D is equal to one by three B C. ये जो बी डी है is equal to one by three B C. और यहाँ पे मैंने इसी के साथ एक कंस्ट्रक्शन भी कर लिया इस क्वेश्चन को प्रूव करने के लिए, drawing A E perpendicular to B C, यानी कि ये ए ई क्या बन जाएगा, एल्टीट्यूड ट्रायंगल ए बी सी का। तो यहाँ पे हमें प्रूव क्या करना है, prove that 9 AD square is equal to 7 AB square. 9 AD square is equal to 7 AB square. तो ये हमें प्रूव करना है और हमें इक्विलेटरल ट्रायंगल दिया गया है तो हम बड़ी आसानी से इसको प्रूव कर सकते हैं। तो गाइस सबसे पहले हम कंस्ट्रक्शन लिख लेते हैं, drawing A E perpendicular to B C, यानी कि यहाँ पे क्या आ जाएगा, let A E be its altitude, किसका एल्टीट्यूड, ट्रायंगल ए बी सी का, and its all side be A, यानी कि इसकी हम हर एक साइड हमने क्या मान ली ए, क्योंकि एक इक्विलेटरल ट्रायंगल था, यहाँ पे A B is equal to B C is equal to A C है, यानी कि इस ट्रायंगल की तीनों साइड इक्वल हैं, तो हम उन तीनों को क्या मान लेते हैं ए। तो गाइज यहाँ पे सबसे पहले आ जाएगा B E is equal to E C is equal to B C by two. जो बी ई है यहाँ पे, जो बी ई है is equal to E C is equal to E C and is equal to B C by two, जो ये पूरा है बी सी डिवाइडेड बाय 2। तो हमें पता है किसी भी इक्विलेटरल ट्रायंगल में जो एल्टीट्यूड होता है वही मीडियन होता है, यानी कि एल्टीट्यूड और मीडियन सेम होते हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल में। और यहाँ पे ए बी सी एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है जहाँ पे ए ई जो एल्टीट्यूड है वो मीडियन भी होगा, तो यहाँ पे B E is equal to E C आ जाएगा और ये आ जाएगा बी सी बाई टू। और यहाँ पे हमने जो बी सी था वो हमने माना था ए, हमने ट्रायंगल की हर एक साइड ए मान ली थी, तो यहाँ पे बी सी की जगह हम लिख सकते हैं ए, तो ये आ जाएगा A by two, B E is equal to E C is equal to A by two. तो गाइज अगर हमने यहाँ पे हर एक साइड ए ली थी तो यहाँ पे ए ई की वैल्यू क्या आ जाएगी, जो हमने यहाँ पे एल्टीट्यूड ड्रॉ किया है कंस्ट्रक्शन से, उस एल्टीट्यूड की क्या लेंथ आ जाएगी। तो हमें यहाँ पे ए ई की लेंथ पता करने के लिए हमें एक ट्रायंगल में पाइथागोरस थ्योरम लगानी पड़ेगी जो कि है ए ई बी।
इस ट्रायंगल में अगर पाइथागोरस थ्योरम लगा देंगे तो यहाँ पे आ जाएगा A B square is equal to B E square plus A E square. तो यहाँ पे ए बी की वैल्यू क्या आ जाएगी ए, क्योंकि हमने हर एक साइड ए मानी है, और जो बी ई है बी ई इसकी वैल्यू हमने निकाल ली थी यहाँ पे B E is equal to A by two, तो बी ई की जगह आ जाएगा ए बाई टू, और हमें ए ई की वैल्यू निकालनी है यहाँ पे, तो मैंने A E as it is लिख दिया है। तो गाइज यहाँ से ए ई स्क्वायर की वैल्यू आ जाएगी A square minus A square by four. तो गाइज ये आ जाएगा four A square minus A square divided by four, और यहाँ से four A square minus A square करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा three A square by four. तो अगर यहाँ पे ए ई स्क्वायर इक्वल है three A square by four के, तो ए ई किसके इक्वल होगा root three A square by four. तो ए ई आ गया root three A square by four, जो कि आ गया है root three A divided by two. तो हमने ये वैल्यू यहाँ पे लिख ली है। तो गाइज मैंने यहाँ पे लिख दिया है B D is equal to one by three B C, जो कि आपको क्वेश्चन में गिवन है, बस ये मैंने नीचे नोट डाउन कर दिया है, तो इसका रीजन आ जाएगा यहाँ पे गिवन। तो गाइज अगर बी डी इक्वल है one by three B C और हमने ट्रायंगल की सारी साइड को क्या माना था ए, तो ये आ जाएगा B D is equal to A by three. और यहाँ से अगर हम डी ई की वैल्यू निकालें, यहाँ पे डी ई इसकी वैल्यू निकालें तो क्या आ जाएगा B E minus B D. अगर हम बी ई में से बी डी माइनस कर देंगे तो डी ई आ जाएगा। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया है D E is equal to B E minus B D. तो गाइज यहीं पे ऊपर हमने बी ई की भी वैल्यू निकाली थी जो कि आई है ए बाई टू, और यहाँ पे हमने बी डी की भी वैल्यू निकाली थी जो कि आई है ए बाई थ्री। तो B E minus B D क्या आ जाएगा A by two minus A by three, जो कि आ जाएगा ए बाई सिक्स। तो गाइज इस क्वेश्चन का सिर्फ एक पार्ट बच गया जिसमें हमें एक ट्राइंगल में पाइथागोरस थ्योरम लगानी है, जो कि ट्राइंगल है ए ई डी। इस ट्राइंगल में अगर हमने पाइथागोरस थ्योरम लगा दी तो हमारा ये प्रूव हो जाएगा nine A D square is equal to seven A B square. तो यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम लगाने पे आ जाएगा A D square is equal to D E square plus A E square. तो गाइज यहाँ पे हमने डी ई की वैल्यू भी निकाल रखी है एंड ए ई की वैल्यू भी निकाल रखी है। ए ई की यहाँ पे लिख दिया मैंने root three by two A, और यहाँ पे डी ई की वैल्यू आई है जो कि आ गई है ए बाई सिक्स। तो यहाँ पे हम दोनों वैल्यू को नोट डाउन कर लेंगे। डी ई की जगह लिख देंगे root three by two A and A E की जगह लिख देंगे हम ए बाई सिक्स। तो गाइज यहाँ पे हमने डी ई की वैल्यू लिख दी है एंड ए ई की वैल्यू लिख दिया है। तो A D square is equal to root three by two A square plus A by six square. तो इसका स्क्वायर आ जाएगा three by four A square और इसका स्क्वायर आ जाएगा ए स्क्वायर बाई थर्टी सिक्स। तो जब हम फोर और थर्टी सिक्स का एलसीएम लेंगे तो आ जाएगा थर्टी सिक्स और ऊपर नोमिनेटर आ जाएगा ट्वेंटी एट ए स्क्वायर। तो जब हम ट्वेंटी एट एंड थर्टी सिक्स को कैंसिल आउट करेंगे तो आ जाएगा seven by nine A B square. तो गाइज यहाँ से अगर हम राइट साइड से जो डिनोमिनेटर नाइन है उसको अगर लेफ्ट साइड में ले जाएंगे यानी एल एच एस में ले जाएंगे तो ये डिवाइड से आ जाएगा मल्टीप्लाई में, यहाँ पे जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो nine A D square equal आ जाएगा सेवन ए बी स्क्वायर के। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया है nine A D square is equal to seven A B square, जो कि आपको क्वेश्चन में प्रूव करना था। तो ये हमने यहाँ पे प्रूव कर दिया है। काफी ज्यादा इजी क्वेश्चन था, बस कुछ लाइन सेगमेंट की वैल्यू निकालने से हमारा ये क्वेश्चन प्रूव हो गया है। तो गाइज अगर आपका इसमें कोई भी डाउट रह गया है तो आप कमेंट्स में पूछना मत भूलना। So let's move on question number sixteen.
तो गाइस क्वेश्चन नंबर 16 में आपको इक्विलेटरल ट्रायंगल के बारे में पूछा गया है। तो ए बी सी हमने एक इक्विलेटरल ट्रायंगल ड्रॉ कर लिया है। तो इसमें हमें प्रूव करना है कि जो एल्टीट्यूड है, तो मैंने यहाँ पे एल्टीट्यूड ड्रॉ कर लिया है ए ई, ये एक एल्टीट्यूड है एक इक्विलेटरल ट्रायंगल में जो कि है ए बी सी। तो गाइस यहाँ पे हमें प्रूव क्या करना है, 3 times the square of altitude equal 4 times the square of its sides. तो यहाँ पे जो एल्टीट्यूड का स्क्वायर होगा उसको अगर हम 4 से मल्टीप्लाई करें तो इक्वल आ जाएगा उसकी किसी भी साइड, उस ट्रायंगल की किसी भी साइड के स्क्वायर के ट्रिपल यानी कि 3 टाइम्स। तो ये हमें इस क्वेश्चन में प्रूव करना है। तो इसके लिए हम सबसे पहले लिख लेंगे let the sides of the equilateral triangle be A. हमने इसकी सारी साइड क्या मान ली है ए, यहाँ पे ए बी भी ए एंड बी सी भी ए एंड ए सी भी ए, क्योंकि इसकी तीनों साइड इक्वल हैं तो तीनों हमने मान लिए ए। और यहाँ पे and A E be its altitude, A E हमने यहाँ पे एल्टीट्यूड ड्रॉ कर लिया है। तो गाइज इससे पिछले क्वेश्चन में हमने देखा था कि जो इक्विलेटरल ट्रायंगल में एल्टीट्यूड होता है वही मीडियन भी होता है, यानी कि ए बी सी ट्रायंगल, इस ट्रायंगल में जो ए ई है यानी कि एल्टीट्यूड है वो यहाँ पे मीडियन भी है, यानी कि B E is equal to E C. तो B E is equal to E C, B E की वैल्यू क्या आएगी, ई सी की वैल्यू क्या आएगी, यहाँ पे आ जाएगी B C by two, B C by two. और यहाँ पे बी सी हमने ए मानी थी, हर एक साइड हमने ए मानी थी ट्रायंगल की, तो ये आ जाएगा ए बाई टू। तो अगर हम यहाँ पे एक ट्रायंगल में पाइथागोरस थ्योरम लगाएं जो कि है ए बी ई, यहाँ पे हमने ये हाफ ट्रायंगल ले लिया है, इसमें पाइथागोरस थ्योरम लगाएं तो आ जाएगा A B square is equal to B E square plus A E square. और यहाँ पे हमें ए बी की भी वैल्यू पता है एंड बी ई की भी वैल्यू पता है। यहाँ पे हमने ए बी की वैल्यू लिख दिया है ए, क्योंकि हमने सारी की सारी साइड क्या ली है, तीनों साइड हमने ए ली है, तो यहाँ पे ए बी की वैल्यू आ जाएगी ए। और यहाँ पे बी ई की वैल्यू क्या आ जाएगी, यहाँ पे बी ई की वैल्यू आ जाएगी ए बाई टू। यहाँ पे हमने निकाली है B E is equal to A by two और ए ई को हमने एज इट इज लिख दिया है यहाँ पे, तो यहाँ आ गया है A square is equal to A by two square plus A E square. तो अगर हम यहाँ से ए ई स्क्वायर की वैल्यू निकालते हैं तो ये आ जाती है A square minus A square by four, जो कि आ जाता है three A square by four. तो गाइज बस हमारे यहाँ पे प्रूव हो गया है क्वेश्चन। बस हमारा ये जो डिनोमिनेटर है 4, अगर हम इसको लेफ्ट साइड में ले जाते हैं तो ये बन जाता है मल्टीप्लाई में, तो यहाँ आ जाता है four A E square is equal to three A square. तो यही आपको क्वेश्चन में पूछा गया था, 4 मल्टीप्लाई बाय ए ई स्क्वायर यानी कि एल्टीट्यूड का square is equal to 3 into A square यानी कि साइड स्क्वायर। तो गाइज अगर आपको इस क्वेश्चन में कोई भी डाउट है या फिर कंफ्यूजन है तो कमेंट्स में जरूर पूछ लेना और मैं आपके सारे कमेंट्स के आंसर देने की पूरी कोशिश करूंगा। So let's move on question number 17। तो गाइस क्वेश्चन नंबर 17 काफ़ी ज़्यादा इजी है आपकी बुक में। यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, यानी कि एक एमसीक्यू है और यहाँ पे आपको एक ट्रायंगल दिया गया है एबीसी, जिसमें आपको एसी की लेंथ पता है एंड बीसी की लेंथ पता है एंड एबी की लेंथ पता है। तो आपको फाइंड करना है कि एंगल बी क्या होगा। तो यहाँ पे हमें चार ऑप्शन मिल जाते हैं, 120 डिग्री, 60 डिग्री, 90 डिग्री एंड 45 डिग्री। तो गाइस यहाँ पे हम चेक करने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले 12 का स्क्वायर कर लेंगे। यहाँ पे जो सबसे लंबी लाइन सेगमेंट है जो कि हमें 12 दी गई है उसका हम स्क्वायर करके देख लेंगे, जो कि आ जाता है 144 डिग्री। और गाइज यहाँ पे जो बाकी बची साइड है जो कि है six root three centimetre and six centimetre, उनके भी स्क्वायर हम ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे आ जाता है six root three square plus six square. तो गाइज यहाँ पे सिक्स रूट थ्री का स्क्वायर आ जाता है वन जीरो एट एंड सिक्स का स्क्वायर आ जाता है थर्टी सिक्स। तो यहाँ आ जाता है one zero eight plus thirty six. तो अगर हम इन दोनों को ऐड करते हैं तो ये भी आ जाता है वन फोर्टी फोर डिग्री और हमने यहाँ पे ट्वेल्व का स्क्वायर किया था वो भी आ जाता है वन फोर्टी फोर डिग्री। तो यहाँ पे जो सबसे बड़ी साइड है यानी कि ट्वेल्व सेंटीमीटर उसका स्क्वायर इक्वल आ रहा है बाकी बचे दो साइड के स्क्वायर के सम के। तो इससे हमें क्या पता लग रहा है कि ये जो ट्रायंगल ए बी सी है ये पाइथागोरस थ्योरम को सेटिस्फाई कर रहा है। तो यहाँ पे हाइपोटेन्यूज क्या बन जाता है, सबसे लंबी साइड यानी कि 12 सेंटीमीटर, तो ये बन जाता है हाइपोटेन्यूज। तो यहाँ पे जो हाइपोटेन्यूज का अपोजिट एंगल होता है वो हमेशा क्या होता है, एक राइट एंगल। तो यहाँ पे एंगल बी क्या आ गया है, एक राइट एंगल यानी कि 90 डिग्री। तो इसका आंसर आ जाता है ऑप्शन सी। तो गाइस काफी ज्यादा इजी क्वेश्चन था, काफी आसानी से हमने प्रूव कर दिया है। आई थिंक आपका इसमें कोई भी डाउट नहीं रहा होगा। तो गाइस इस वीडियो का हमने गोल पूरा कर लिया है जो कि था क्वेश्चन नंबर 15, 16 एंड 17 डिस्कस करना Exercise 6.5 के। और इसी के साथ ये एक्सरसाइज खत्म हो गई है यानी कि एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई है। एंड ये ट्रायंगल चैप्टर की लास्ट एक्सरसाइज थी, हमने पूरा ट्रायंगल चैप्टर कवर कर लिया है। अगर आपको मेरी बाकी के Triangles चैप्टर की वीडियो देखनी है तो सारी वीडियोस का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से जाके देख सकते हैं। तो गाइज आई होप आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज इसको लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करना और मेरे चैनल Ready Study Boards को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना। सो गाइज मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.